गुड इवनिंग स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? उम्मीद करता हूं आप सब बहुत अच्छे से होंगे। Welcome करता हूं आप सभी का अपने यूट्यूब चैनल में। आज हम बहुत ही महत्वपूर्ण विषय पर चर्चा करने जा रहे हैं, जो विद्युत ट्रांसफार्मर या फिर विद्युत ट्रांसफार्मर के पार्ट्स बनाने वाली कंपनी या इंडस्ट्रीज़ होती हैं, उसमें मैकेनिकल एवं इलेक्ट्रिकल ब्रांच के जो छात्रों का जब वो रिक्रूटमेंट करते हैं या जॉब का अवसर प्रदान करते हैं, तो उनसे लिखित परीक्षा या फिर इंटरव्यू में किस तरीके के प्रश्न पूछे जा सकते हैं, इस बारे में आज हम चर्चा करेंगे। और जो प्रश्न पत्र है उसको भी हम देखेंगे कि कौन कौन से प्रश्न पूछे गए थे। तो ये जो कंपनी है, बहुत सारी कंपनियां हैं देश में जो ट्रांसफार्मर या फिर उसके पार्ट्स बनाती हैं। उनमें से एक कंपनी है प्रदीप ट्रांसकोर प्राइवेट लिमिटेड। ये नैनी में इनका प्लांट है और एक प्लांट इनका गुजरात में भी है। तो ये मैं इस कंपनी का नाम इसलिए ले रहा हूँ क्योंकि 2019 में कंपनी हमारे संस्थान यानी राजकीय polytechnic बरगढ़ चित्रकूट में आई थी और हमारे यहाँ के 5-6 बच्चों को सेलेक्ट भी किया था। तो ये काफ़ी अग्रणी कंपनी है और जो ट्रांसफार्मर या उसके पार्ट्स बनाने के लिए काफ़ी फेमस है और काफ़ी गुणवत्तापूर्ण प्रोडक्ट्स इनके द्वारा बनाए जाते हैं। और सारा जो काम है वो CNC मशीनों में और इसी तरीके की जो ऑटोमेटिक मशीनें हैं उनके द्वारा संचालित होता है। तो आइए इसी पर हम एक नज़र डाल लेते हैं। तो जो प्रश्न पत्र आया था उसको हम देख लेते हैं कि कौन कौन से प्रश्न पूछे जाते हैं। तो मेरे ये जो बताने का मकसद है वो ये है, विशेष तौर से जो मैकेनिकल के छात्र हैं और जो इलेक्ट्रिकल के छात्र हैं, तो आप जानते हैं कि इन दोनों के लिए इस तरीके की ट्रांसफार्मर या जहां ट्रांसफार्मर के पार्ट्स बनते हैं, दोनों के लिए जॉब के समान अवसर मिलते हैं। प्रोडक्शन से रिलेटेड के लिए मैकेनिकल आप जानते ही होता ही होता है, और दूसरा इलेक्ट्रिकल से क्योंकि ट्रांसफार्मर या फिर उसके पार्ट्स हैं तो वो बच्चे भी जाते हैं। तो इन दोनों के लिए ही आज मैंने फोकस किया है। तो ये देखिए प्रश्न पत्र पूरा एक एक क्वेश्चन जो उन्होंने दिए थे, ये पूरे प्रश्न उन्होंने दिए थे 30 मिनट में करने के लिए, ये लिखित परीक्षा के लिए दिए थे और इसी से संबंधित प्रश्न उन्होंने इंटरव्यू में भी पूछे थे। तो वहाँ के MD और जो वहाँ के ऑनर हैं वो भी आए थे। तो इस समय मैं एक एक करके चर्चा कर लेता हूँ। तो ये माइंड में ज़रूर रखिए कि ये ट्रांसफार्मर बनाने वाली कंपनी है, यानी काफ़ी सारे प्रश्न electrical engineering से संबंधित होंगे। तो मैकेनिकल वाले भी बेसिक electrical engineering पढ़ते हैं किसी न किसी रूप में, चाहे वो जनरल इंजीनियरिंग के रूप में पढ़ें, चाहे बेसिक electrical engineering के रूप में पढ़ें, या कोई अन्य सब्जेक्ट हो जिसमें इलेक्ट्रिकल का पोर्शन हो, पढ़ते ज़रूर हैं। तो बेसिक नॉलेज सभी को होता है। तो एक जो सबसे पहला जो प्रश्न देखिए उसमें उन्होंने पूछा था कि what is ट्रांसफॉर्मर, यानी ट्रांसफार्मर से मतलब इलेक्ट्रिकल ट्रांसफार्मर, जो विद्युत ट्रांसफार्मर होता है वो क्या होता है। तो ये देखिए इसमें ABC करके कई सारे पार्ट्स थे। राइट टाइप्स ऑफ ट्रांसफार्मर, यानी ट्रांसफार्मर कितने प्रकार का होता है उसको लिखिए। Describe the transformer core, transformer core क्या होता है उसको आप समझाइए।
What is turn ratio, ये टर्न रेशियो क्या होता है इसको आप बताइए। इसके अलावा देखिए फिर डी में था पूछा था define the losses of transformer. Transformer जो होता है उसमें कितने प्रकार के लॉसेस या हानियां होती हैं उसको बताना है। और write the main materials of transformer, कह रहे हैं कि ट्रांसफार्मर में जो मुख्य पदार्थ उपयोग किए जाते हैं वो कौन से होते हैं। तो पहला जो ही प्रश्न था पूरा ट्रांसफार्मर के बेसिक जो क्वेश्चंस हैं, जो कि फिजिक्स में भी जो इंटर किए हैं उन्होंने पढ़े होते हैं, जो आप डिप्लोमा कर रहे हैं बच्चे उनमें भी ट्रांसफार्मर होता है, ये मस्ट है, बिल्कुल बेसिक सब्जेक्ट है, सारे क्वेश्चंस आपने जरूर पढ़े होंगे। तो जब भी आप इंटरव्यू देने जाइए तो ये बेसिक जो टॉपिक्स हैं वो देखकर ही जाना है ट्रांसफार्मर से संबंधित। इस तरीके के प्रश्न आपको लिखने के लिए आ सकते हैं। दूसरा है देखिए what is rusting, rusting मतलब जंग लगने से क्या मतलब है और how it can be prevented, इसको कैसे रोका जा सकता है। तीसरा प्रश्न है what are the types of measuring units, measuring यानी मापन युक्तियां कितने प्रकार की होती हैं। फिर चौथा है define least count of any instrument, कह रहे हैं किसी भी इंस्ट्रूमेंट का लीस्ट काउंट परिभाषित करिए। लीस्ट काउंट को शायद हिंदी में अल्पतमान कहते हैं। तो ये आप जानते हैं कि जैसे वर्नियर कैलिपर होता है या जो इस तरीके का माइक्रोमीटर होता है, तो उनका आपने सभी ने पढ़ा होगा कि इंस्ट्रूमेंट्स होते हैं तो उनका लीस्ट काउंट क्या होता है, कैसे निकालते हैं। तो लीस्ट काउंट से संबंधित प्रश्न तो पूछा ही जाता है सब जगह। फिर अगला पांचवा है write down least count of vernier caliper and micrometer. देखिए फिर वही प्रश्न पांचवें नंबर पर आ गया। चौथे में पूछा कि एनी इंस्ट्रूमेंट का लीस्ट काउंट परिभाषित करिए, डिफाइन लीस्ट काउंट कि होता क्या है। और फिर पांचवें नंबर पर आ गया कि वर्नियर कैलिपर और माइक्रोमीटर का आप लीस्ट काउंट लिखिए कि कितना होता है। ये बड़े महत्वपूर्ण प्रश्न है, ये आप हमेशा याद रखिए। अगला जो छठवां प्रश्न है वो है Bernoulli's, what is Bernoulli's equation. Bernoulli जो समीकरण है वो क्या होता है, ये सबने आपने पढ़ा होगा। सातवां है define lubricants and why it is used in machine. ये कह रहे हैं डिफाइन लुब्रिकेंट्स, यानी लुब्रिकेंट्स को आप, ये लुब्रिकेंट्स को हिंदी में स्नेहक कहते हैं। डिफाइन लुब्रिकेंट्स यानी उसको लुब्रिकेंट्स को परिभाषित करिए। And why it is used in machine, machine में इसका प्रयोग क्यों किया जाता है। And write difference between coolant and lubricant. कितना बढ़िया प्रश्न पूछ लिया, कूलेंट मतलब शीतलक और लुब्रिकेंट मतलब स्नेहक। तो कह रहे हैं कि कूलेंट और लुब्रिकेंट के बीच में अंतर भी बताइए या लिखिए। तो ये देखिए कितना महत्वपूर्ण प्रश्न और कितना इंपॉर्टेंट प्रश्न है मैकेनिकल के दृष्टिकोण से भी और इलेक्ट्रिकल पॉइंट ऑफ व्यू से भी। देखिए कितना सिंपल सा question basic, what is density and how it can be find out. Density यानी कि घनत्व क्या है और इसको कैसे इसका मान ज्ञात किया जा सकता है, यानी how it can be find out. Simple formula based formula आपको पता है, परिभाषा भी आप दे सकते हैं, उसी से आप उसका कैलकुलेशन कर सकते हैं। Density equals to mass per unit volume होता है, हमेशा से आप पढ़ते आ रहे हैं।
देखिए उसी का न्यूमेरिकल भी दे दिया 9वें नंबर पर। Find out the weight of the metal object having size 100 mm into 200 mm into 10 mm, density 7.85 gram per centimetre cube. देखिए कह रहे हैं कि find out the weight of metal object, यानी कोई धातु का ऑब्जेक्ट है उसका आप वेट ज्ञात करिए, वेट मतलब भार निकालिए। साइज उसका इन्होंने दे दिया, देखिए ये है, और ये डेंसिटी इन्होंने दे दी इतनी। तो आपको पता है ऊपर जो डेंसिटी का पूछा था, density equals to mass per unit volume. तो आप यदि density equals to mass per unit volume, तो इसमें मास और जो आपका एक और जो संबंध होता है डेंसिटी में और वेट में, वो यदि आपको फार्मूला पता है स्पेसिफिक वेट वाला, तो उसमें ये सारे रख के देखिए वॉल्यूम इससे निकल जाएगा, डेंसिटी आपका ये है, आप इससे आराम से वेट निकाल सकते हैं। तो density equals to mass per unit volume होता है, तो मास आपका निकाल लीजिए पहले, वॉल्यूम का मान रख के डेंसिटी दिया गया है, तो मास जब आ जाए तो W equals to M into G होता है, तो M रख करके आप W निकाल लीजिए, कोई दिक्कत नहीं है। तो सिंपल फार्मूला बेस्ड न्यूमेरिकल है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है। 10वां है आपका write down engineering materials being used in transformer manufacturing industries. कह रहे हैं ऐसे इंजीनियरिंग मटेरियल्स को लिखिए जिनका प्रयोग ट्रांसफार्मर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ यानी जो ट्रांसफार्मर बनाने वाली उद्योग हैं उनमें प्रयोग किया जा रहा है। तो ये आपको पता होना चाहिए कि ट्रांसफार्मर मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ हैं वो किन किन इंजीनियरिंग पदार्थों का प्रयोग करते हैं, उनके नाम आपको पता होने चाहिए। तो वो लिख देने हैं कि ट्रांसफार्मर निर्माण के लिए इन इन पदार्थों का प्रयोग किया जाता है। अगला है what is manufacturing process and their types. Manufacturing process क्या होता है यानी उत्पादन प्रक्रम को देखिए परिभाषित करने के लिए पूछ लिया, एंड their types, और ये कितने प्रकार के होते हैं। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, आप लोग हमेशा वर्कशॉप टेक्नोलॉजी में शुरुआत में ही पढ़ लेते हैं। 12वां है आपका what is difference between tolerance and allowance. देखिए कितना सिंपल क्वेश्चन है, basic. Write types of fits show with sketches. कह रहे हैं सबसे पहले what is difference between tolerance and allowance, बिल्कुल सिंपल है, सबको आता है। टॉलरेंस एंड अलाउंस को पर अंतर बता दीजिए। फिर कह रहे हैं write types of fits, fits कितने प्रकार का होता है, शो विथ स्केचेस। कह रहे हैं स्केच बना करके आप शो करिए, उसको प्रदर्शित करिए। 12वें के बाद देखिए आ जाइए 13वें नंबर पर, कह रहे हैं draw free hand third view of the object. तो ये इसका ऑब्जेक्ट का ये इंजीनियरिंग ड्राइंग का इन्होंने बेसिक क्वेश्चन पूछ लिया है कि इसका थर्ड व्यू आपको क्या करना है, ड्रॉ कर देना है फ्री हैंड तरीके से। तो ये आपको दो डायग्राम इस तरीके से दिए जा सकते हैं या कोई अन्य डायग्राम भी दिया जा सकता है और उसका आपको कोई भी व्यू ड्रॉ करने के लिए कहा जा सकता है। <clears throat> अगला है 14वां, what is CNC machine. CNC machine क्या होती है, कंप्यूटर न्यूमेरिकल कंट्रोल। क्यों CNC इसमें पूछ रहे हैं, क्योंकि ज़्यादातर जो मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्रीज़ हैं आज के समय में वहाँ पर उत्पादन का जो कार्य है वो CNC मशीनों की सहायता से ही किया जा रहा है।
जो पुरानी मशीनें कन्वेंशनल होती थी, लेथ या मिलिंग या जो अन्य मशीनें, वो इंडस्ट्रीज़ बहुत छोटे लेवल पर रह गई हैं। बड़े लेवल की एडवांस इंडस्ट्रीज़ हैं तो वहाँ CNC पर ही काम हो रहा है, ये जान लीजिए। तो CNC के प्रश्न जवाब देने के लिए तो आप बिल्कुल तैयार रहिए। अगला है what is the difference between CNC and NC machines। कह रहे हैं कंप्यूटर न्यूमेरिकल कंट्रोल और जो न्यूमेरिकल कंट्रोल मशीन्स होती हैं उनमें क्या अंतर है। अब कितना महत्वपूर्ण प्रश्न देखिए पूछ ले, define G code and M code. CNC मशीनों की तो जब भी बात होगी तो जी कोड और एम कोड का नाम तो पहले ही सामने आ जाता है। अगली बार क्या देख ले, बिल्कुल सिंपल सा प्रश्न, what is computer program. Computer program क्या होता है, BIT में फर्स्ट ईयर में ही बच्चों को पढ़ा दिया जाता है कि ये एक निर्देशों का एक समूह होता है उसको एग्जीक्यूट कराने के लिए। तो ये आपका हो गया 18वां। आप देख लीजिए, tell the names of any CAD CAM software. कितना सिंपल सा, ऑटो कैड ही आप बोल देंगे तो उसमें भी हो जाएगा। Tell the names of any CAD CAM software, कह रहे हैं कैड कैम सॉफ्टवेयर का नाम बताइए। केटिया हो गया, देखिए वो भी कैड कैम में यूज़ किया जाता है। इसके अलावा ऑटोडेस्क कंपनी का जो सॉफ्टवेयर है वो आता है। Free and open source software में आप फ्री कैड ले लीजिए, वो भी कैड कैम के लिए सॉफ्टवेयर के रूप में प्रयोग किया जाता है। तो ये 19वां है what is CAD. अब ये कैड के बारे में परिभाषित कर दीजिए, इसका फुल फॉर्म बता दीजिए और थोड़ा सा एक दो लाइन और लिख लीजिए। 20वां प्रश्न है write down the steps in designing process. ये डिज़ाइनिंग का प्रश्न पूछ लिया कि डिज़ाइन जो प्रक्रिया होती है उसके स्टेप्स लिखिए। तो मैंने शुरू में ही आपको पढ़ा दिया था, मशीन डिज़ाइन में पढ़ाया था कि किसी भी जो डिज़ाइनिंग की जो शुरुआत है वो हमेशा नीड यानी आवश्यकता के साथ होती है। तो उसी को हम कहते हैं हमारा एम हो गया। तो नीड या एम यानी आवश्यकता की पहचान करना पहला स्टेप, और फिर उसके बाद हम आगे बढ़ते जाते हैं। 21वां है what do you know about following machines. कह रहे हैं निम्नलिखित मशीनों के बारे में आप क्या जानते हैं। इनमें देखिए मशीन दे दिया है, कौन सी मशीन है। पहला लेथ है, आप जानते ही हैं खरादन जिसको कहते हैं, खराद machine, milling, drilling, boring and reaming. Workshop technology में, ये प्रोडक्शन टेक्नोलॉजी में सारी मशीनें सब बच्चे जानते हैं, पढ़ते हैं। Grinding machine, CNC lathe oblique CNC milling. तो सभी मशीनों के बारे में सब मैकेनिकल के बच्चे और स्टूडेंट्स और जो इलेक्ट्रिकल के भी हैं सभी जानते होंगे, क्योंकि ये वर्कशॉप से संबंधित प्रश्न है तो सभी को आता है। तो इस तरह से आप सोचिए कि 21 प्रश्न उन्होंने दिए थे, बेसिक प्रश्न, और समय दिया था आधे घंटा। खैर बाद में उन्होंने बढ़ा दिया था कि थोड़ा समय और ले लीजिए, क्योंकि जिस तरह से पेपर है वो तो बहुत लेंदी है, तो आधे घंटे के लिए तो मेरे हिसाब से समय काफ़ी कम है, तो उन्होंने समय और बढ़ा दिया था। लेकिन आप ये जान लीजिए कि जब फिर वो इंटरव्यू ले रहे थे तो यही जो कॉपी जो बच्चे लिख करके जा रहे थे उसी में से प्रश्न वो पूछ रहे थे कि बताइए क्या होता है, इसमें से कैसे ट्रांसफार्मर का मटेरियल कौन कौन सा होता है, क्या होता है ट्रांसफार्मर, टर्न रेशियो क्या होता है।
Step down step up transformer क्या होता है, या पूछ लें कितने प्रकार का होता है, step down step up transformer को समझाना पड़ेगा। इस तरीके के बेसिक छोटे छोटे क्वेश्चंस वो इंटरव्यू में भी पूछ रहे थे। तो यहाँ कहने का सेंस ये है कि चाहे प्रदीप ट्रांसकोर कंपनी हो जो ट्रांसफॉर्मर या उसके पार्ट्स बनाती है, या फिर कोई अन्य कंपनी हो जो बहुत बड़ी, चाहे वर्ल्ड फेमस हो चाहे वो नेशनल लेवल पर बहुत फेमस हो, आप जब वहाँ पर जाएं जॉब के लिए या अप्लाई करें या इंटरव्यू के लिए मौका मिले, तो इस तरीके के प्रश्नों को आपको ज़रूर अच्छे से तैयार कर लेना है ताकि आपको जॉब पाने की संभावना आपकी बढ़ जाए। तो इन्हीं शुभकामनाओं के साथ कि आप इस तरीके के प्रश्नों को ज़रूर तैयार करके रखेंगे ताकि सीएनसी जहाँ पर काम होता है, जो अच्छी कंपनी, अग्रणी कंपनियां हैं मैन्युफैक्चरिंग की, वहाँ काम करके आप अच्छा नाम कमा सकें और आगे चलकर अपने करियर में ग्रोथ कर सकें। तो इन्हीं शुभकामनाओं के साथ कि आपका सिलेक्शन ज़रूर होगा, मेहनत आप करते रहिए। और आज के लिए मैं इस वीडियो को यहीं समाप्त करता हूँ। फिर आपसे मिलूंगा नए अपडेट के साथ। तब तक के लिए thank you very much. आपका दिन शुभ हो।